नमस्कार, Uttarakhand science education research centre में आप सभी का स्वागत है। USERC राज्य में प्रौद्योगिकी आधारित विज्ञान शिक्षा सुलभ करवाने हेतु कृत संकल्प है। आज के इस तकनीकी युग में शिक्षा पद्धति में सम्यक बदलाव की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक आईसीटी के समावेश से और विशेषज्ञों के माध्यम से विकसित ई कंटेंट सुदूर छात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है। हमारा विश्वास है कि ई कंटेंट एक मूल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मकता में वृद्धि करने में सहायक होगा। धन्यवाद।
चलिए आइए इस वीडियो में हम लोग कुछ प्रश्नों का हल कर लें जो कि समांतर श्रेणियों के विषय के लिए काफी जरूरी हैं। और ये जो मैं यहाँ पे आपको बताने जा रही हूँ प्रश्न, ये परीक्षा की दृष्टिकोण से भी बहुत ज्यादा जरूरी है। तो चलिए आइए कुछ प्रश्नों का यहाँ पे हल करें। तो पहला प्रश्न हमें दिया गया है कि एपी पाँच नौ तेरह एक सौ पचासी तक का अंतिम पद से प्रथम पद की ओर ग्यारहवां पद ज्ञात कीजिए। बहुत ही रोचक प्रश्न है ये, और इसमें मैं कहूँगी कि दो कीवर्ड्स हैं। पहला ये कि अंतिम पद हमें दिया हुआ है और दूसरा ये कि हमें अंतिम पद से शुरू होते हुए पहले पद की ओर जाना है और ग्यारहवां पद ज्ञात करना है। तो ऐसा करते हैं कि हम जो हमारे पास यहाँ पे एपी हमें चाहिए वो लिख लेते हैं और वो शुरू होगी अंतिम पद से और वो जा रही है प्रथम पद की ओर। तो जो एपी यहाँ पे प्रश्न में दी गई थी वो इसकी विपरीत थी, क्योंकि हम उससे प्रथम पद से अंतिम पद की ओर बढ़ रहे थे, परंतु प्रश्न हमसे ये चाह रहा था कि हम अंतिम पद से प्रथम पद की ओर बढ़ें, तो इसलिए मैंने एपी का रूप बदल के ऐसे लिख लिया। और अब आप यहाँ पे ये देख सकते हैं कि जो आखिरी में मेरे पास तीन पद हैं उसके बीच का अंतर निकालना मेरे लिए काफी आसान बात है। तो तेरह और नौ के बीच का अंतर जो है वो चार हो जाएगा, परंतु मुझे जब भी अंतर निकालना होता है एक एपी के लिए तो हम बाद वाले पद में से उसके पहले वाले पद का अंतर निकालते हैं। तो नौ में से अगर हम तेरह को यहाँ पे घटाएँगे तो हमारे पास जो इस दी गई एपी का सार्व अंतर आएगा वो माइनस फोर हो जाएगा।
और क्योंकि अब हमारे पास d बराबर माइनस फोर है और पहला पद जो कि a है वो एक सौ पिचासी है तो हम अपनी सूची को कुछ और अच्छे रूप में लिख सकते हैं, जहाँ हम पहले के कुछ पदों को परिभाषित कर दें। तो पहला पद एक सौ पिचासी, फिर इसमें से आप चार घटाएँगे तो एक सौ इक्यासी, फिर एक सौ इक्यासी में से अगर आप चार घटा रही हैं तो एक सौ सतहत्तर, और इस प्रकार से आपके पास अब ये सूची तैयार हो गई, जिसमें आपको पहले के कुछ पद दिए गए हैं और आखिरी के भी कुछ पद दिए गए हैं। और अब आइए हम अपना प्रश्न पढ़ते हैं। और प्रश्न ये है कि अगर आपके पास ए ये है और डी ये है तो आप ग्यारहवां पद निकालें। तो ग्यारहवां पद निकालने के लिए जो हमें सूत्र का प्रयोग करना पड़ेगा वो है कि ग्यारहवां पद अगर हम निकालना चाह रहे हैं तो हम निकालना चाह रहे हैं एनथ टर्म, और एनथ टर्म का सूत्र होता है ए एन बराबर A plus N minus one का गुणनफल डी से। और यहाँ पे हमें क्या रखना है, एन बराबर ग्यारह, ए बराबर एक सौ पिचासी और डी बराबर माइनस चार। तो अब तो ये प्रश्न आसान लग रहा है। चलिए आइए सीधे सीधे इस पे सिर्फ हम जो ये मान है उनको रख देते हैं। तो ए हो गया एक सौ पिचासी, एन हो गया ग्यारह माइनस एक और डी हो गया माइनस चार। तो यहाँ पे हमारे पास आ गया एक सौ पिचासी और दस का गुणनफल लें माइनस चार से, तो ये हो गया एक सौ पिचासी माइनस चालीस और जिसका हमारे पास मान आ गया एक सौ पैंतालीस। तो इस प्रश्न को हमने कितनी आसानी से हल कर लिया। और यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूंगी, मेरे हिसाब से जो सबसे जरूरी चरण है वो ये कि अगर आपको अंतिम पद से प्रथम पद की ओर बढ़ना है तो आप सबसे पहले अपनी जो एपी है वो ही बदल लें। कुछ खास अंतर नहीं पड़ा, पहला पद जो है वो अब इस दी गई सूची का आखिरी पद हो गया और हमारे पास जो सार्वंतर है वो एक ऋणात्मक संख्या आ गई। अगर आप यहाँ देखेंगे तो जो सार्वंतर है वो एक सकारात्मक संख्या है, जब हमने उसको बदल दिया, प्रथम पद की ओर बढ़ गए अंतिम पद से, तो वो एक नकारात्मक संख्या आ गई। और हमें मालूम है कि हमें इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता, हमने सिर्फ सूत्र का प्रयोग किया और यहाँ पे उत्तर को निकाल लिया। चलिए आइए अगला प्रश्न देखें। ए पी अठारह सोलह चौदह के कितने पदों का योग शून्य होगा? तो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन फिर से। और यहाँ पे हमसे किस बारे में बात की गई है? प्रथम पदों के योग की बात की गई है, जो कि हमको ये बता देती है कि हमें सूत्र प्रयोग करना है एस एन बराबर एन बटे दो two A plus N minus one D.
और यहाँ पे मैं आपको बता दूँ कि आपको जो सम है, जो योगफल है प्रथम n पदों का, वो शून्य दिया गया है। और आपसे ये पूछा गया है कि n का मान क्या होगा, कितने पदों का योग, यानी हमसे n पूछा गया है। और आप इस जो एपी दी गई है हमें इससे ये देख सकते हैं कि आपके पास पहला पद क्या है, पहला पद है यहाँ पे सूची का पहला पद जो कि हो जाएगा 18 और यहाँ पे मैं 18 रख देती हूँ। फिर से मुझे n ही निकालना है और उसके बाद मेरे लिए प्रश्न है कि इस दी गई सूची का d क्या होगा। तो सार्वंतर अगर हम दूसरे पद में से पहला पद घटा दें तो हमें मिल जाएगा। आप तीसरे में से दूसरा भी घटा सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, जो अंतर है वो सेम ही आएगा। 16 में से अगर हमने 18 घटाया तो माइनस दो आया और चलिए आइए यहाँ पे हम माइनस दो रख देते हैं। तो अब हमें क्या करना है, अब हमें सिर्फ और सिर्फ इस समीकरण का हल करना है। तो शून्य बराबर एन बटे दो और यहाँ पे दो को अगर हम 18 से गुणा करेंगे तो 36, यहाँ पे हमारे पास माइनस का चिन्ह यहाँ आ गया और दो से n का गुणनफल दो एन और दो से एक का गुणनफल माइनस दो। अब अगर हम पूरे ही समीकरण में दो से गुणनफल करते हैं तो शून्य तो बदलेगा ही नहीं। शून्य को आप किसी भी संख्या से गुणन करिए तो गुणनफल समान ही शून्य ही रहता है। यहाँ का जो दो है वो कैंसिल हो गया। अगर हम यहाँ पे इस ब्रैकेट को हल करने का प्रयास करें तो ये माइनस टू एन हो जाएगा और ये वाला चिन्ह बदल जाएगा। बहुत ही जरूरी यहाँ पे ये चरण है कि जब आप माइनस साइन के साथ किसी भी ब्रैकेट को खोलेंगे तो अंदर दिए गए पदों का चिन्ह बदल जाएगा। अब आइए यहाँ पे इसको और हल कर लेते हैं और हमें 36 और 2 का योगफल 38 मिल गया माइनस टू एन। क्योंकि मेरे लिए थोड़ा आसान पड़ता है अगर मेरे पास जो भी पद हैं वो बाईं तरफ हों और जो उनका मान है इस तरीके से जो समीकरण दिया है वो दाईं तरफ हो, तो मैंने इसलिए इसको सिर्फ पलट करके देख लिया। अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मुझे दो पद मिल रहे हैं जिनका गुणनफल शून्य है और अगर मुझे दो पदों का गुणनफल शून्य मिलता है तो इसका आशय क्या है कि इन दोनों पदों में से कोई एक पद तो शून्य है ही। तो क्या लिख सकते हैं हम कि इसका आशय है कि या तो पहला पद n वो शून्य है या फिर हमारे पास जो दूसरा पद है अड़तीस माइनस दो एन वो शून्य है। N शून्य नहीं हो सकता। N शून्य होने का मतलब कि हमारे पास कोई पद है ही नहीं इस सूची में, तो इस बात का तो यहाँ पे कोई अर्थ ही नहीं है।
और अगर हम दूसरे वाले अपने समीकरण को हल करें तो दोनों तरफ़ ऐसा करते हैं कि 2n का योग कर लेते हैं तो अड़तीस बराबर 2n हो गया। पूरे समीकरण में 2 जो है वो डिवाइड कर लेते हैं, भाग दे देते हैं तो अड़तीस बटा दो उन्नीस हो गया। तो इस प्रकार से हम ये कह सकते हैं कि अगर हम अपनी ऊपर दी गई सूची में 19 पदों को योग कर लें तो हमारे पास योगफल कितना आ जाएगा? शून्य आ जाएगा। और हमें कौन से पदों को योगफल करना है? पहले 19 पदों को। तो हमारा यही जो है वो उत्तर हो गया। अगला प्रश्न है, एक एपी का जो चौथा पद है वो शून्य है। तो एक पद एपी का चौथा पद शून्य है। सिद्ध कीजिए कि इस एपी का पच्चीसवां पद, पच्चीसवें पद के लिए मैंने ये लिख लिया, उसके ग्यारहवें पद यानी ग्यारहवें पद के तीन गुना है। तो हमें क्या सिद्ध करना है? हमें जो सिद्ध करना है वो है ये, और हमें जो दिया गया है वो है ये। तो जो सिद्ध करना है हमें, आइए उसके ऊपर ध्यान दें। तो यहाँ लिख लेते हैं, सिद्ध करना है ये। और अगर हम अपने व्यापक रूप की एपी मान लें तो पहला हमारे पास जो एपी का पद है वो ए हो जाएगा, और इस एपी का जो सार्वंतर है वो हम डी मान लें तो हमारे पास पदों की सूची कुछ इस प्रकार आ जाएगी। तो मैंने पहला पद ए माना है और सार्वंतर डी माना है। और आइए अब हम अपने सूत्र से, जिसमें हम कोई भी एनथ टर्म निकालते हैं, उसको यहाँ पे रखने के लिए एनथ टर्म की परिभाषा लिख लें, जो कि होती है a plus N minus one D. और यहाँ पे अगर मैं 25 की बात करूँ तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, तो ए पच्चीस बराबर है ए प्लस पच्चीस माइनस एक डी से। और अगर आप ए ग्यारह की बात करें तो वो हो जाएगा ए प्लस ग्यारह माइनस एक और इसका गुणनफल डी से, और फिर हम इसको तीन से गुना कर रहे हैं। मैंने यहाँ पे कुछ नहीं किया, मैंने सिर्फ इन 25 की और ए ग्यारह की परिभाषा के अनुसार यहाँ पे मान रख दिए। तो ये हो जाएगा ए प्लस चौबीस डी और ये हो जाएगा ए प्लस दस डी। और ध्यान रखिए कि हम इस पूरे को ही तीन से गुणनफल कर रहे हैं। हाँ, मैंने यहाँ एक गलती कर दी, मुझे तीन से, क्योंकि मैं दोनों ही पदों को गुणनफल कर रही हूँ तो मुझे यहाँ पे इसको ब्रैकेट में रखना चाहिए था। और आइए इसको पुनः हल करें तो अगले चरण में हमें मिलेगा तीन ए और यहाँ पे तीस डी। आइए हम दोनों तरफ ए ए जो है वो घटा लें तो तीन ए में से ए गया और यहाँ पे ए माइनस ए शून्य हो गया। और फिर हम ऐसा करते हैं दोनों तरफ चौबीस डी भी घटा लेते हैं तो तीस डी में से हमारे पास जो चौबीस डी है वो घटा लिया हमने तो हमारे पास आ गया शून्य बराबर two a plus six d. तीस में से चौबीस गया तो छह बचा। और इसको मैं फिर से इस तरफ़ लिख लेती हूँ क्योंकि मेरे लिए ये थोड़ा आसान पड़ता है। अगर जो पद हैं वो बाईं तरफ़ आए और जो मान है या फिर हम कह लें जो समीकरण में दिया गया अचर पद है वो दूसरी तरफ़ आए। और यहाँ से मुझे दो उभयनिष्ठ मिल रहा है और यहाँ पे मुझे a प्लस तीन डी मिल जाएगा बराबर शून्य के। तो फिर से मुझे दो चीजों का योगफल शून्य मिल गया और यहाँ से हमें ये पता चला कि जो दिया गया समीकरण है वो सही अगर है तो हमारे पास a प्लस थ्री डी का मान शून्य होना चाहिए। तो a प्लस थ्री डी को अगर मैं थोड़ा सा अलग तो वो बन जाएगा एक प्लस चार माइनस वन डी और इसको हम शून्य के बराबर लिख दें और यहाँ पे हमें ये ए चार का मान मिल गया। आप देखिए यहाँ पे जो हमें इस परिभाषा से a plus n minus one d के रूप में मिलता था, वो बताता था ए एन का मान। तो ये ए चार का मान हमें शून्य मिल गया, जो कि एक सही कथन है। तो इसलिए जो हमें सिद्ध करना था, वो भी एक सही कथन है और हम ये कह सकते हैं कि ए पच्चीस बराबर ए ग्यारह का तीन गुना होना भी एक सही कथन है। तो हम यहाँ पे लिख देंगे कि हमने इस बात को सिद्ध कर दिया, क्योंकि जो हमें सिद्ध करना था वो हमें एक सही कथन दे रहा था। अगला प्रश्न आइए हल करते हैं। तीन अंकों वाली कितनी संख्याएँ नौ से विभाज्य होंगी? तो पहले आइए हम उन संख्याओं के ऊपर ध्यान दें जो कि तीन अंकों की हैं और नौ से विभाज्य होंगी। तो तीन अंकों की सबसे छोटी संख्या हमारे पास है सौ, फिर आएगी एक सौ एक और इस तरह से हमारे पास जो संख्याएँ हैं वो आखिरी तीन अंकों की संख्या नौ सौ निन्यानवे हो जाएगी। परंतु हमें यहाँ पे ये देखना है कि ये कौन सी तीन अंकों की संख्या है जो कि नौ से विभाज्य होगी। तो सबसे पहले हमें ये निकालना पड़ेगा कि कौन सी ऐसी सबसे छोटी संख्या है जो कि नौ से विभाज्य होगी। तो सौ जो है वो नौ से विभाज्य नहीं होगी, एक सौ एक भी नौ से विभाज्य नहीं होगी। और हाँ, यहाँ पे आपके लिए एक बात को ध्यान में रखना काफी अच्छा रहेगा कि नौ से विभाज्य होने वाली संख्याओं के अंकों का जो योगफल है वो नौ से विभाजन होता है। तो यहाँ पे अंकों का जो योगफल है वो एक है, तो एक तो नौ से विभाजित नहीं है, तो ये संख्या भी नौ से विभाजित नहीं। यहाँ पे अंकों का योगफल दो, तो वो भी नहीं। अगले चरण में हमारे पास 102 आएगा, तो उसमें तीन आ रहा है, तो वो भी नहीं। फिर 104 आ रहा है, तो इसमें योगफल जो है पाँच हो गया, ये भी नहीं। अगले में 105 आ रहा है तो योगफल छः हो गया, ये भी नहीं। अगले में 106 आ रहा है तो योगफल सात हो गया, ये भी नहीं। अगले में 107 आ रहा है तो योगफल आठ हो गया, ये भी नहीं। और अगले में 108 आ रहा है और योगफल 9 हो गया। तो पहली तीन अंकों की संख्या जो कि 9 से विभाजित होगी, वो है 108। और इसके बाद आइए हम ये देखते हैं कि कौन सी आखिरी संख्या है जो कि 9 से विभाजित होगी। तो अगर हम सबसे बड़ी संख्या पे ध्यान दें तो यहाँ पे अंकों का सम हो गया 9 और 9 18, 18 और 9 27 और 27 जो है वो 9 से विभाजित होगा तो ये संख्या भी 9 से विभाजित होगी। तो अगर हम एक इसको समांतर श्रेणी के रूप देना चाहें तो हम ये कह सकते हैं कि आखिरी हमारे पास जो यहाँ पे पद आएगा इस श्रेणी में वो है नौ सौ निन्यानवे। तो हमें क्या करना है, हमें अब इस श्रेणी के निकालने हैं कि कितने पद हैं, क्योंकि पूछा गया है कि कितनी संख्याएँ हैं। और अगर हम इस श्रेणी पे ध्यान दें तो हमारे पास पहला पद 108 है, आखिरी पद या फिर हम कह लें एनथ पद जो है वो है नौ सौ निन्यानवे। आप अगर यहाँ पे बात करें सार्वंतर की तो आप बता सकते हैं सार्वंतर क्या होगा। 108 के बाद जो संख्या यहाँ पे 9 से विभाजित होगी वो हो जाएगी 117। तो सार्वंतर क्या हुआ? सार्वंतर हो गया 9। तो यहाँ पे जो मेरे पास सार्वंतर आ गया वो हो गया 9। तो चलिए आइए अब हम यहाँ पे सूत्र का प्रयोग कर लेते हैं। और अगर हमारे पास nth टर्म के लिए सूत्र जो है वो है a plus n minus one d, तो यहाँ पे सार्थक बैठ रहा है क्योंकि हमें जो a n है उसका भी मान पता है, हमें a का भी मान पता है, हमें n का मान निकालना है और हमें d का भी मान पता है। तो एक समीकरण में हमारे पास सिर्फ एक जो है वो अचर पद है। और चलिए आइए इसका मान निकाल लेते हैं। तो दोनों तरफ पहले 108 को हम घटा दें तो दाईं तरफ 108 घट जाएगा और बाईं तरफ हमारे पास नौ सौ निन्यानवे में से 108 घट के कितना आया तो एक नौ आठ। और अब हम पूरे ही समीकरण में 9 से भाग दे दें तो ये आ जाएगा। और 9 को अगर हम 9 से गुणनफल करेंगे तो इक्यासी और फिर से हमारे पास इक्यासी बचेगा तो ये निन्यानवे हो गया। तो निन्यानवे बराबर नौ एन माइनस एक आ रहा है। अगर हम दोनों तरफ एक को योग कर दें तो सौ बराबर एन आ जाएगा। और इससे ये पता चल गया कि हमारे पास तीन अंकों वाली ऐसी सौ संख्याएँ हैं जो कि यहाँ पे नौ से विभाजित होंगी। चलिए आइए अगला प्रश्न देखते हैं। ए पी इक्कीस अठारह पंद्रह का कौन सा पद माइनस इक्यासी है, साथ ही इस क्या इस ए पी का कोई पद शून्य है, सकारण उत्तर दीजिए। तो काफी अच्छा प्रश्न है। सबसे पहले हमें ये देखना है कि क्या माइनस इक्यासी इस दिए गए एपी का कोई पद है या नहीं। तो आइए एपी का अध्ययन करके इसका पहला पद लिख लें जो कि इक्कीस है। इसके लिए जो यहाँ पे सार्वंतर है वो लिख लें। तो दूसरे पद में से अगर हम पहला पद घटाएँगे तो सार्वंतर हमें मिल जाएगा।
आप तीसरे में से भी दूसरा घटा करके निकाल सकते हैं, सार्वंतर जो है वो समान ही आएगा। इसके बाद में हमसे ये पूछा गया है कि क्या इसका कोई पद माइनस इक्यासी है तो हमें ये जाँच करना है कि क्या माइनस इक्यासी के लिए अगर हम यहाँ पे n का मान निकालेंगे तो क्या वो कोई पूर्ण संख्या आएगी? क्योंकि अगर हम n को देखें तो वो हमें ये बताता है कि संख्या की कौन सी जो है वो जगह है दी गई श्रेणी में। तो अगर हमारे पास यहाँ पे इस माइनस इक्यासी संख्या के लिए n का मान एक पूर्ण संख्या आ जाता है या फिर कह लें कि एक सकारात्मक पूर्णांक आ जाता है तो ये बात सार्थक बैठेगी। और a n का हमारे पास सूत्र है a plus n minus one और इसका गुणनफल d से, जो कि माइनस इक्यासी हो गया। A हमारे पास जो है इक्कीस है, n हमें निकालना है, d हमारे पास माइनस तीन है और ये माइनस इक्यासी हो गया। चलिए आइए ऐसा करते हैं कि दोनों तरफ़ हम 21 को घटा देते हैं तो n माइनस वन और ये माइनस तीन यहाँ पे बचेगा और क्योंकि यहाँ पे 21 जो है वो घट करके खत्म हो जाएगा, यहाँ पे ये 102 बन जाएगा। आइए पूरे ही समीकरण में माइनस तीन से हम भाग दे दें तो यहाँ पे अगर हम माइनस तीन से भाग देंगे तो माइनस और माइनस का जो चिन्ह है वो खत्म हो गया और तीन से अगर हमने दस को किया तो तीन और यहाँ पे एक शेषफल बारह बना दिया तो ये चार हो गया। तो अगर हम दोनों तरफ़ एक यहाँ पे जोड़ दें तो पैंतीस मिल जाएगा। तो क्योंकि अगर हम यहाँ पे पद का निकालना चाह रहे थे कि स्थान क्या होगा तो वो पैंतीसवां स्थान आ गया। तो ये बात सार्थक है कि जो माइनस इक्यासी है वो इस पद का ही एक, इस श्रेणी का ही एक पद है। पूछ रहे हैं कि क्या इस श्रेणी का कोई पद शून्य है? तो अब हमें फिर से यही क्रिया करनी है, परंतु इस बार हम जो ए एन है उसको शून्य लेके आगे बढ़ेंगे। तो आइए देखते हैं कि अगर हम यहाँ पे a plus n minus one और d को शून्य माने तो क्या हमें n का कोई पूर्ण परिणाम मिल रहा है, पूर्ण मान मिल रहा है? तो 21 प्लस n माइनस वन और फिर से माइनस तीन बराबर शून्य हो गया। दोनों तरफ़ आइए हम 21 को घटा देते हैं तो n माइनस वन और माइनस तीन का गुणनफल हमें माइनस इक्कीस मिल गया। आइए हम पूरे ही समीकरण में माइनस तीन से भाग दे दें तो माइनस इक्कीस और माइनस तीन का भाग हमें सात मिल गया। आइए हम पूरे समीकरण को फिर से लिख लें इस तरह से और एक को पूरे समीकरण में हम योग कर दें तो सात और एक का योग आठ मिल गया। तो अगर आप इस समीकरण का आठवां ही पद देखेंगे तो वो आपको शून्य मिल जाएगा। तो ये बात कहना ठीक है कि ये जो संख्या शून्य है वो भी इस श्रेणी की ही है और हमने सकारण इसका उत्तर दे दिया। चलिए आइए अगला प्रश्न देखें। किसी पद का सत्रहवां पद उसके दसवें पद से सात अधिक है। तो चलिए आइए इसको समीकरण के रूप में लिख लेते हैं, जो यहाँ पे हमको एक कथन दिया गया कि सत्रहवां पद दसवें पद से सात अधिक है। और अगर हम यहाँ पे जो एपी की बात कर रही हैं उसको व्यापक रूप में ले लें तो वो कुछ इस प्रकार हो जाएगी। और अगर हम व्यापक रूप के एपी की बात करते हैं तो हमारे पास सूत्र हो जाता है एनथ टर्म के लिए a plus N minus one और साथ में d का गुणनफल एन माइनस वन से। और यहाँ से अगर हम ए सत्रह की बात करें तो ए प्लस सत्रह माइनस एक सोलह डी आ जाएगा। और अगर हम दसवें पद की बात करें तो ए प्लस दस माइनस वन यानी नाइन डी आ जाएगा। तो चलिए आइए इन यहाँ पे मानों को रख दें। तो ए प्लस सोलह डी बराबर a plus nine D plus seven मिल गया हमें। और अगर हम दोनों तरफ़ ए ए घटा दें तो सोलह डी बराबर नाइन डी प्लस सेवन मिल जाएगा। अगर हम दोनों तरफ़ नाइन डी घटा दें तो सोलह डी माइनस नाइन डी बराबर सेवन मिल जाएगा। और ये हो जाएगा सेवन डी बराबर सेवन। और अगर हम सेवन से ही भाग दे दें तो सेवन और सेवन का भाग हमारे पास वन आ जाएगा और इससे हमें पता चल गया कि सार्वंतर जो है वो वन है और यही तो हमें ज्ञात करना था। तो दी गई जो शर्त थी हमने सिर्फ़ उसको ही हल किया और हमारे पास यहाँ पे जो पूछा गया था उसका मान मिल गया जो कि सार्वंतर एक आया। आइए एक और प्रश्न देखते हैं। एक एपी का एनथ पद आपको दिया गया है और एनथ पद क्या गिवन है? Minus four N plus fifteen. इस एपी के प्रथम पंद्रह पदों का योग ज्ञात कीजिए। तो बहुत ही अच्छा प्रश्न है कि हमसे ये पूछा गया है कि अगर आपको एनथ पद दिया गया है तो उसके प्रथम पंद्रह पदों का योग क्या होगा। तो सबसे पहले आइए देखते हैं कि अगर हमारे पास प्रथम एन पद हैं तो उसके लिए हमारे पास सूत्र क्या है? एन बटे दो two a plus N minus one का गुणन डी से। और अगर हम प्रथम पंद्रह पदों की बात कर रहे हैं तो हम ये चाह रहे हैं आपसे, और यहाँ पे टू ए प्लस पंद्रह माइनस एक डी हमें चाहिए। इसको थोड़ा सा अगर हम और सुलझा लें तो हमारे पास आ जाएगा टू ए प्लस पंद्रह डी माइनस वन डी, जो कि चौदह डी हो जाएगा। तो मैं यहीं पे इसको ठीक से करके लिख लेती हूँ। तो ये आ गया मेरे पास पंद्रह माइनस एक, जो कि चौदह था, तो चौदह डी। और अगर इसमें से हम अभी दो जो है उभयनिष्ठ निकाल लें तो आ जाएगा ए प्लस सेवन डी।
और अगर इसको और इसको हम काट दें तो ये आ गया पंद्रह और ए प्लस सेवन डी। तो अगर हम यहाँ पे इस बात पे ध्यान दें कि ये क्या है तो a प्लस सेवन डी को हम लिख सकते हैं a plus eight minus one d और जो कि हमारे पास आ जाएगा ए एट। यानी अगर आप किसी तरह से आठवां पद निकाल लें और उसका हम गुणनफल कर दें पंद्रह से तो जो हमें फल मिल रहा है वही हमारे प्रथम पदापदों का जो है वो हल हो जाएगा, योगफल हो जाएगा। तो आइए दिए गए सूत्र से हम क्या निकाल लें कि आठवां पद क्या होगा। तो आठवें पद के लिए हमें कुछ नहीं करना है, सिर्फ़ इस सूत्र में n की जगह पे आठ रखना है और ये आ गया माइनस बत्तीस प्लस पंद्रह जो कि होता है माइनस सत्रह। तो सिर्फ़ हमें यहाँ पे अब इस मान को पर, पर स्थापित कर देना है तो जो कि हो जाएगा पंद्रह के साथ गुणनफल माइनस सत्रह का और अगर मैं इस गुणनफल को निकालूं तो पंद्रह और सात का गुणनफल एक सौ पाँच, दस हासिल लगा, पंद्रह एकम पंद्रह और दस पच्चीस साथ में माइनस। तो हमारे पास कितनी सरलता से जो उत्तर है वो आ गया जो कि है माइनस दो सौ पचपन। एक और विधि हो सकती है जिसमें आप ये पता लगाने का प्रयास करें कि ए और डी का मान क्या है तो वो भी आप कर सकते हैं। मगर आप यहाँ पे देखें कि अगर हम थोड़ा सा इस बात को अच्छे से समझें और जो भी हमारे पास सूत्र हैं उनको अलग अलग स्थानों पे फिर से प्रयोग करने का प्रयास करें तो आपके पास हल जो है वो काफ़ी आसान तरीके से आ सकता है। अगला प्रश्न जो हमसे यहाँ पूछा गया है कि यदि किसी एपी के प्रथम एन पदों का योग आपको दिया गया है तो आपको इसका एनथ पद या फिर कह लें एनवा पद जो है वो ज्ञात करना है। तो यहाँ पे हम थोड़ा सा ये सोचते हैं कि क्या हमारे पास कोई ऐसा सूत्र है जो कि पदों का योग और एनवा पद जो है उसके बीच में हमें कोई संबंध बताए। तो मैंने जैसे आपको बताया था कि अगर हम एक एनथ पद की बात करते हैं तो वो हम निकाल सकते हैं। अगर हम n पदों का सम निकाल लें और n माइनस वन पदों का सम निकाल लें और इन दोनों का अंतर ले लें, तो क्योंकि हमें परिभाषा यहाँ पे n पदों के सम की दी गई है, योगफल की दी गई है, तो इसी परिभाषा से हम n माइनस वन पदों का भी योगफल निकाल सकते हैं। हमें सिर्फ़ n की जगह पे n माइनस वन यहाँ पे रखना पड़ेगा। और अब अगर हम परिभाषा या सूत्र कह लें उसके अनुसार यहाँ पे हल करें तो ऊपर दिए गए दोनों पदों का या ऊपर दिए गए दोनों यहाँ पे जो चरण हैं इनका अगर हम अंतर ले लें तो हमारे पास आ जाएगा उत्तर। तो आइए यहाँ पे हम सिर्फ़ मान रख देते हैं three n square plus six n और हमें इसको क्या इससे घटाना है three n minus one whole square और यहाँ पे भी सॉरी सिक्स के साथ में एन माइनस वन का गुणनफल होगा। तो यहाँ पे हम रख देते हैं सिक्स एन माइनस वन।
तो चलिए आइए इसको हल करने का प्रयास करें। तो हमारे पास आया three n square plus six n minus three n minus one का whole square minus six n minus one. अब अगर मैं यहाँ पे कुछ इस तरह से हल करना चाहूँ कि पहली और तीसरी जो पद हैं उनको एक तरफ कर लूँ, तो उसमें से मुझे उभयनिष्ठ जो है वो तीन मिल जाएगा और ब्रैकेट के अंदर n square minus n minus one का होल स्क्वायर आ जाएगा और दूसरे और चौथे में से मुझे छह उभयनिष्ठ मिल जाएगा और n minus n minus one मेरे पास इसके अंदर आ गया। अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हम एक सर्वसमिका का प्रयोग कर सकते हैं, जिसके अनुसार अगर दो वर्गों का हमको अंतर देखना है तो वो हो जाता है उन दोनों ही पदों का, मतलब जो यहाँ पे पद हैं ए और बी, उनका योगफल और उनके अंतर का गुणनफल। तो यहाँ पे भी हम इसको प्रयोग कर सकते हैं और यहाँ पे हमें जो दो पद मिल जाएंगे वो होगा इन दोनों का योगफल और वो होगा इन दोनों पदों का इस तरह से अंतर। और यहाँ पे हम इसको n माइनस एन करेंगे तो शून्य और फिर एक मिला। तो यहाँ पे थ्री और साथ में n प्लस एन करेंगे तो टू एन माइनस वन और यहाँ पे फिर n और n कैंसिल हो गया। वन से हम किसी भी चीज़ का गुणनफल करते हैं तो कोई अंतर नहीं आता। तो इस तरह से हमें six n minus three plus six मिल जाएगा और जिसका हम हल करेंगे तो सिक्स एन प्लस थ्री आ गया। तो इस प्रश्न को मैं ये तो नहीं कहूंगी कि बहुत सरल प्रश्न था, थोड़ा सा यहाँ पे ट्रिकी था, बट आप अगर जो मानी हुई बातें हैं, मतलब जो आपसे मांगा गया है और जो दिया गया है उसको अच्छे से अध्ययन करें तो आपको कोई ना कोई सूत्र ऐसा सटीक बैठता नजर आएगा। मुझे आशा है मैंने इस पूरे ही वीडियो में आपको जो भी बातें बताई वो आपको अच्छे से समझ आई होंगी।